फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सूजी की बर्फ़ी की रेसिपी। आज की ये सूजी की मिठाई कम खर्चे में बनके रेडी होगी। इसको बनाना बहुत आसान है। आप इस मिठाई को 15 से 20 दिनों तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। ये सूजी की बर्फ़ी खाने में एकदम कुरकुरी होती है। आप इस मिठाई को जब घर में बनाएंगे तो कोई पता भी नहीं लगा पाएगा कि आपने इसको घर में बना के रेडी करा है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट करें ताकि जब भी मेरी नई वीडियोस आएँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। साथ ही आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ भी शेयर करिए ताकि वो भी इस मिठाई का मज़ा ले सकें। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने गैस में एक कढ़ाई रखी है। इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप देसी घी। यहाँ पर मैंने घर में बना हुआ घी का यूज़ किया है, इसलिए ये येलो कलर का दिख रहा है। अगर आप बाज़ार का यूज़ करेंगे तो वो आपको वाइट कलर का मिलेगा। अब मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ एक कप सूजी का। कितने लोग सूजी को रवा भी बोलते हैं, बट हमारे यहाँ इसको सूजी ही बोला जाता है। यहाँ पर आप मोटी या बारीक कोई भी सूजी का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि आज हम इस सूजी की बर्फ़ी को दानेदार बनाएंगे, बिल्कुल कुरकुरी। तो आप कोई सी भी सूजी का यूज़ कर सकते हैं। और घी में डालने के बाद आपने गैस की फ्लेम को लो कर देना है और इसे लो फ्लेम पे ही आपने लगातार रोस्ट करना है। लो फ्लेम पे हम इसलिए रोस्ट करेंगे ताकि जो सूजी है वो जले नहीं और जो इसका कच्चापन है वो भी अच्छे से दूर हो जाए। धीरे-धीरे आप देखेंगे कि इसका जो कलर है वो चेंज होने लग गया है। जब ये आपको हल्का ब्राउन ब्राउन दिखे तब आपने समझ जाना है कि ये अच्छे से पक चुका है, यानी कि रोस्ट हो चुका है। अभी ना ये अच्छे से रोस्ट नहीं हुआ है तो मैं इसको थोड़ी देर के लिए और रोस्ट करूँगी। और अब आप देख सकते हैं कि पहले से इसका जो कलर है वो ज़्यादा डार्क हो चुका है। आप यहाँ पर सूजी को जितने अच्छे तरीके से रोस्ट करेंगे आपकी जो मिठाई है वो उतनी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अगर आपने सूजी को अच्छे से रोस्ट नहीं करा होगा तो आपकी बर्फ़ी में सूजी का टेस्ट आएगा और फिर वो खाने में भी अच्छी नहीं लगती है। इसलिए जब तक आपकी सूजी अच्छे से रोस्ट नहीं हो जाती, यानी कि उसमें ब्राउन कलर नहीं दिखने लग जाता, तब तक आप उसे लो फ्लेम पे ही रोस्ट करिए। देखिए अब इसका कलर पहले से ज़्यादा चेंज हो चुका है। इस टाइम पे हमने इस बर्तन को निकाल देना है और साइड में रख देना है। इसके बाद हम इसके लिए एक चाशनी बना के रेडी करेंगे, जिसको बनाने के लिए मैंने एक पैन का यूज़ किया है। और जिस कप से मैंने एक कप सूजी ली थी उसी कप से मैंने एक कप यहाँ पर चीनी ले ली है और उसी कप से मैंने आधा कप पानी लिया है। यानी कि आप जितनी सूजी लें आपने उतनी ही चीनी का यूज़ करना है।
थोड़ा सा कम ज़्यादा आप कर सकते हैं अगर आप मीठा कम या ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। तो अब हमने इसकी एक गाढ़ी चाशनी बना के रेडी करनी है। जो एक तार वाली चाशनी होती है ना, बस वही बना के रेडी करेंगे। फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पर डाली हूँ इलायची पाउडर। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर केवड़ा वाटर या रोज़ वाटर भी ले सकते हैं। और अगर आपको चाशनी बनाने का आइडिया नहीं है तो अभी मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसा आइडिया लगाएं कि आपकी चाशनी बिल्कुल PERFECT है। तो आप देख सकते हैं चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और आपने इसको हाई फ्लेम पे ही रखना है। जैसे ही चीनी मेल्ट हो जाए दो मिनट बाद आपने चेक करना है कि इसमें एक तार बन रही है या नहीं बन रही है। इसमें हल्का सा गाढ़ापन होना चाहिए और एक तार अच्छे से बनना चाहिए। तब आप गैस की फ्लेम को ऑफ कर दें। और फिर से हमने कढ़ाई ले ली है जिसमें हमने सूजी को रोस्ट करके डाला था। अभी मैंने यहाँ पर गैस ऑन नहीं करी है। अब ये जो सूजी है ये हलवा जैसी ना लगे इसलिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ तीन चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट, जिसे हम नारियल का बुरादा भी कहते हैं। उसके बाद डालूंगी इसमें मिल्क पाउडर। चार चम्मच मैंने मिल्क पाउडर यूज़ किया है। आप कोई से भी ब्रांड का मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हैं। मिल्क पाउडर और नारियल का बुरादा डालने से ये मिठाई में एक नया टेस्ट आएगा, जिससे कि इसमें एक रिचनेस आएगी और इसका जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा और जो हमारी सूजी है वो हलवा जैसी नहीं लगेगी। तो आपने इनको ऐसे ही मिक्स कर लेना है। अब हम यहाँ पर चाशनी को इसमें डाल देंगे जो हमने अभी साइड में बना के रखी थी। तो चाशनी मेरी थोड़ी सी ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी थी तो मैंने इसको थोड़ी देर साइड में रखा तो ये जमने वाली स्टेज में आ चुकी थी। तो मैंने फटाफट से इसको सूजी में डाला, उसके बाद इसको मिक्स किया है और अब मैं यहाँ पर गैस की फ्लेम को ऑन कर दूँगी। उसके बाद मैंने उस पैन में एक चौथाई पानी डाला और फिर उसे थोड़ा सा गाढ़ा कर लिया। उसके बाद इसमें डाल दिया था, जिसके बाद ये ड्राई ड्राई नहीं लग रहा था। ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि जो चाशनी थी वो पैन में जम चुकी थी, ताकि वो हल्की सी मेल्ट हो जाए। अगर आप गरम-गरम चाशनी को ही इसमें डालोगे तब आपको ये प्रोसेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर आपने इसको अच्छे से हाई फ्लेम पे पकाना है ताकि जो इसका लिक्विडी फॉर्म है वो निकल जाए और ये कढ़ाई को छोड़ने लग जाए। अब आप इसको चेक करने के लिए एक बर्तन में थोड़ा सा मिश्रण को लीजिए, इसे ठंडा होने के लिए छोड़ूंगी और लगातार आपने इसको मिक्स करते रहना है। और जैसे ही ये ठंडा हो जाए आपने हाथ से उठा के देखना है कि ये अच्छे से इसका लड्डू बन रहा है या नहीं बन रहा है। देखिए इसका लड्डू अच्छे से फॉर्म हो रहा है, इसका मतलब ये बिल्कुल रेडी है बर्फ़ी बनाने के लिए, बिल्कुल सही है इसका मिश्रण। तो थोड़ी देर और पकाऊंगी और मिक्स करने से आपको पता चल रहा होगा कि ये कढ़ाई को छोड़ने लग गया है। गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और इसके ऊपर से ढक्कन रख दिया है। जैसे जैसे ये ठंडा होते रहेगा ये अपने आप में ही सेट होने लग जाएगा। तो आपने ये नहीं सोचना है कि ये अभी फ्लोई फ्लोई सा हो रहा है। थोड़ी ही देर में अभी आप देखोगे कि अच्छे से सेट हो रहा है।
तो अभी मैंने एक यहाँ पर प्लेट ले ली है जिसमें मैंने नीचे से घी लगा लिया है ताकि जब हम इसमें से बर्फ़ी को निकालें तो बर्फ़ी आराम से निकल जाए। तो घी को अच्छे से लगाने के बाद अब जो हमने सूजी रखी थी ना ढक के, उसे निकाल दिया है और अब आप देख सकते हैं ये पहले से ज़्यादा ड्राई हो गई है। जो हमारी फ्लोई सी इसकी कंसिस्टेंसी आ रही थी अब वो बिल्कुल नहीं है। तो जैसे जैसे ठंडा होता है ना इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी हो जाती है। तो सारे मिश्रण को मैंने प्लेट में रख लिया है। अब इसको अच्छे से प्लेट में फैला लेंगे और इसको बिल्कुल इक्वल कर लेंगे ताकि जब हम इसके पीसेस कट करें तो सारे पीसेस अच्छे से निकल के आएँ। तो देखिए अच्छे से इसको प्लेन कर लिया है। अब मैं यहाँ पर थोड़े से ऐड कर रही हूँ ड्राई फ्रूट्स, जिसके लिए मैंने कटे हुए पिस्ता और कटे हुए बादाम का यूज़ किया है। आप चाहें तो कोई और ड्राई फ्रूट्स भी ले सकते हैं या चाहें तो इसके ऊपर से सिल्वर वर्क भी लगा सकते हैं। अक्सर मार्केट में सिल्वर वर्क लगा हुआ आता है बर्फ़ी के ऊपर से। फिर आप इसको एक चम्मच की हेल्प से सेट कर लीजिए और आपने ये काम ना फटाफट करना है क्योंकि जैसे जैसे आप इसे प्लेट में रखेंगे ये सेट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो फटाफट से आपने इसको प्लेन करना है और इसके ऊपर से ड्राई फ्रूट्स को सेट कर लेना है। अब इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रखूँगी ताकि अच्छे से सेट हो जाए और फिर 10 मिनट बाद निकाल भी लिया है, अच्छे से सेट हो चुका है। देखने में तो ये एकदम ज़बरदस्त लग रही है, खाने में भी ऐसी टेस्टी भी होगी, इस बात की तो गारंटी है। जिस हिसाब से मैंने आपको बताया है, अगर आप उस मेजरमेंट से इस मिठाई को बनाओगे तो जो कुरकुरा वाला इसका टेस्ट आएगा ना वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। शायद से आज तक ऐसी कुरकुरी वाली मिठाई आप लोगों में से बहुत कम लोगों ने खाई होगी, तो एक बार इसको ज़रूर बना के देखिएगा। तो यहाँ पर अब मैं इसके स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ। आप चाहें तो जब हम इसको सेट कर रहे थे ना उस टाइम पे ही इसमें कट लगा सकते हैं, जिससे ये टूटे नहीं और आराम से उस समय निकल जाए। वैसे तो ऐसे में भी टूटी नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप पहले ही इसमें कट लगा लें तो अच्छी बात है, ताकि सेट होने के बाद आपको ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े। तो ये देखिए बर्फियों की प्लेटिंग कर ली है मैंने और अगर आपको दिखाऊं नज़दीक से ये कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग है तो आप खुद ही देख सकते हैं। जो इसका दानेदार वाला टेक्सचर आया है वो देखने में भी और खाने में भी दोनों में ही अच्छा लगता है। और अगर आपको तोड़ के दिखाऊं कि ये बर्फ़ी कितनी ज़्यादा कुरकुरी बनी है तो अभी आपको तोड़ के ही पता चलेगा। तो तोड़ने से ही आपको लग रहा होगा कि ये मिठाई कुरकुरी बनी है, बिल्कुल भी हलवा जैसी नहीं बनी है। इसका जो टेक्सचर आया हुआ है ये बिल्कुल परफेक्ट आया हुआ है। आप इसे किसी भी फेस्टिवल में बना सकते हैं और आराम से इसको 15 से 20 दिनों के लिए एक एयर टाइट कंटेनर बॉक्स में रख के स्टोर कर सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें घी डाला है जिससे ये लॉन्ग टाइम तक ऐसी ही रहेगी। और ऐसी बहुत सारी सूजी की मिठाई की रेसिपी मैंने अपने चैनल पर डाली हुई है। हर मिठाई को बनाने का एक नया तरीका बताया है। आप उन वीडियो को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से चेक कर सकते हैं।
आशा है आपको ये रेसिपी और मेरे एफर्ट्स अच्छे लगे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिए। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। साथ ही आप मुझे Facebook और Instragram में भी फॉलो कर लीजिए, वहाँ भी आप लोगों के लिए नई नई recipes आती रहेंगी। कल फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।